Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों स्वागत करता हूं मैं आप सभी का अपने यूट्यूब के चैनल के ऊपर दोस्तों, जिसका नाम तो आप जानते हैं let's create wealth है। और इस चैनल का मकसद सिर्फ और सिर्फ आपकी अच्छी से अच्छी वेल्थ बनाना। तो दोस्तों आप वही स्टॉक खरीदिए जो फंडामेंटल कंपनी है, स्ट्रॉन्ग हो। ये मैं नहीं कहता कि जो मैं बताऊँ वो खरीद लिए, पर आप अपना खुद से भी पर्सनल स्टडी करेंगे तो बहुत अच्छी चीज़ें आप खुद सीख पाएंगे स्टॉक मार्केट की। और बाकी इस चैनल पे तो केवल वही वीडियो मिलेंगे आपको जो वेल्थ क्रिएशन में आपकी हेल्प करेंगे। दोस्तों उससे पहले मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट और एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, आप थोड़ा आप फोकस कीजिएगा उस पे, उस बात पे मैं। तो प्यारे भाई लोग, मैंने अभी एक और यूट्यूब पे चैनल खोला है, वजह कुछ इस चैनल के साथ नोटिफिकेशन का कुछ प्रॉब्लम आ रहा है। तो दोस्तों ये चैनल भी let's create wealth का ही चैनल एक है, मिस्टर एंड मिसेस इन्वेस्टर। तो आप चैनल पे जाइए और सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको क्वालिटी कंटेंट हमेशा टाइम पे मिलता रहे, जो आपको पूरी तरीके से हेल्प करेगा। और आपको पता है मिशन तो केवल आपको एजुकेशन देना है ताकि आप अच्छी से अच्छी वेल्थ क्रिएट कर सकें अपनी खुद की और अपने आप कर सकें, जिसके लिए आपको किसी के पास जाने की ज़रूरत ना पड़े। दोस्तों तो आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि आपको समय पे अच्छी अच्छी चीज़ें हम बता सकें। दोस्तों खैर दोस्तों हम कम टू द पॉइंट, हम अपने पॉइंट पे आते हैं। स्टॉक के बारे में डिस्कशन करने वाले थे, वो इसके बारे में बताऊंगा आपको। तो प्यारे भाई लोग, स्टॉक का नाम आपके सामने आ चुका है। बात करूंगा इस दिग्गज कंपनी RELAXO FOOTWEAR की। दोस्तों बहुत लंबे वक्त से मैंने इस पे वीडियो बनाए हैं और आपकी जानकारी के लिए मैं बताना चाहूँगा, जब मैंने पहली बार रिलैक्सो पे दोस्तों वीडियो बनाया था तो छः सौ पैंतीस रुपये के प्राइस पे रिलैक्सो चलता था। आपको डिस्क्रिप्शन पे लिंक भी मिलेगा, आप जाके वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हैं। तो खैर वो सब पुरानी बात है, अभी नई बात ये समझिए कि RELAXO FOOTWEAR को आपको करना क्या है, गिरावट में कभी भी मत छोड़ना, खरीद के रख लीजिए। एक तरफा स्टॉक में तेज़ी चलती है, जब स्टॉक चलना शुरू करता है ना दोस्तों तो आपको पता ही नहीं चलेगा ये कब इतना बड़ा रॉकेट बन जाता है। तो एक बात याद रखिएगा, छः सौ पैंतीस रुपये के प्राइस पे, छः सौ छप, छः सौ पैंतीस रुपये के प्राइस पे मैंने पहली बार बनाया था। आज स्टॉक का प्राइस हज़ार के ऊपर निकल चुका है और कल का दिन दोस्तों रिलैक्सो के लिए बहुत खास होने वाला है। तो जो आज आपने तेज़ी देखी है, हो सकता है कल के दिन इससे बड़ी भी तेज़ी आपको देखने को मिल जाए। तो लॉन्ग टर्म के लिए इस स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में शामिल कीजिए। पैसा तो इसमें बनना तय है दोस्तों, इसमें कोई डाउट ही नहीं है, क्योंकि बहुत ही आलीशान कंपनियों में से एक कंपनी है। तो आप रिलैक्सो को अपने दिमाग में रखिए, वॉच लिस्ट में रखिए, गिरावट में ऐड कीजिए। चलते हैं दोस्तों, फर्दर डिस्कशन करेंगे। उससे पहले कहना चाहता हूँ, अगर चैनल पर हमारे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। तो प्यारे भाई लोग, सबसे पहले मैं शुरुआत करना चाहता हूँ RELAXO FOOTWEAR की। आपको रिटर्न की प्रोफाइल दिखाना चाहता हूँ कि ये कितना बड़ा दिग्गज स्टॉक है, ये आपको पता चलेगा। तो दोस्तों आज के दिन दस परसेंट से बड़ा मूव देखने को मिला है, आप देख ही लिया आपने। एक वीक में लगभग तेरह परसेंट की रैली, महीने की बात करें तो पंद्रह दशमलव छः दो परसेंट ये स्टॉक चलता दिखाई दिया है।
तीन महीने की अगर आप बात करेंगे तो सोलह परसेंट से अधिक का मूव दे डाला है। छः महीने में दोस्तों करीब करीब उनतालीस परसेंट के आसपास का रिटर्न। ये साल की शुरुआत जब से हुई है बहुत ही सही रिटर्न दिए हैं पच्चीस परसेंट के आसपास। दोस्तों ये बहुत ही स्टडी रिटर्न प्रोवाइड करता है, इसकी खूबी है। और आप कभी भी देख लीजिए पूरी रिटर्न की प्रोफाइल है, आपको कभी भी रेड इसकी कभी कुछ भी रेड नहीं मिलेगा, क्योंकि ये बहुत ही कंसिस्टेंट परफॉर्मर है। एक साल में सिक्सटी सेवन परसेंट से अधिक के रिटर्न दिए हैं। दो साल की अगर हम बात करें तो एक सौ तिरपन परसेंट के रिटर्न है। तीन साल में एक सौ बानवे परसेंट, चार साल में तीन सौ चालीस परसेंट के रिटर्न, पाँच साल में तीन सौ सत्रह परसेंट और दस साल में सात हज़ार छः सौ चार परसेंट के रिटर्न देके पैसा दोस्तों टेन ईयर में आपका सेवेंटी सेवन टाइम्स कर दिया है। तो बहुत ही आलीशान कंपनियों में से एक कंपनी है और ब्रांड एम्बेसडर भी दोस्तों इसके एक से एक आलीशान है, सलमान खान, रणबीर कपूर, रणवीर सिंह, आलिया भट्ट। तो दोस्तों ऐसे इसके ब्रांड एम्बेसडर हैं और कंपनी बहुत ही प्रॉफिटेबल बिजनेस वाली कंपनी है, तो लगातार अच्छा इसने काम किया है और निवेशकों को हमेशा ही वेल्थ बना के दी है। तो खैर दोस्तों जो सब और चलते हैं इसके बारे में फर्दर डिटेल और देखते हैं कैसा आज कारोबार हुआ उसके बारे में आपको बताऊंगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको दिखाना चाहूँगा एक साल के जो रिटर्न है करीब करीब sixty seven point seven seven percent के हैं। फुटवियर इंडस्ट्री का स्टॉक है जैसा आप जानते हैं। अगर मार्केट कैप की आप बात करें तो तेईस हज़ार पाँच सौ सत्ताईस करोड़ का मार्केट कैप, तो लार्ज कैप कंपनी बन चुकी है दोस्तों और 94 के पी पे फ़िलहाल कामकाज करे। तो दोस्तों इसका वैल्यूएशन हमेशा ही एक्सपेंस रहता है, ज़्यादा सस्ती ये होती नहीं है, क्योंकि दोस्तों जो कंपनी अच्छे रिजल्ट प्रेजेंट करेगी, अच्छे फंडामेंटल उसके हैं, तो वो सस्ते में दोस्तों कभी नहीं मिलेगी आपको। मैं आपको बताना चाहता हूँ। आइए शेयर होल्डिंग पैटर्न समझते हैं। तो प्रमोटर की अच्छी खासी होल्डिंग है, लगभग इकहत्तर परसेंट के आसपास की। नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर अठारह दशमलव दो percent, F I I three point eight eight percent और म्यूचुअल फंड सेवन परसेंट। तो दोस्तों इस तरीके का इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न देखने को मिलता है। तो दोस्तों यहाँ पे हम आ चुके हैं रिलैक्सो के डिटेल के ऊपर और ये मैंने एन एस ई की ऑफिशियल वेबसाइट खोल दी है। तो आप देख सकते हैं आज इसका जो फाइनल प्राइसिंग मतलब लास्ट ट्रेडिंग प्राइस था वो एक हज़ार उनतीस रुपये, तो एक सौ ग्यारह रुपये की तेजी करीब बारह दशमलव एक एक परसेंट। क्लोजिंग प्राइस दोस्तों आप देख सकते हैं एक हज़ार ग्यारह रुपये। प्रीवियस क्लोज नौ सौ सत्रह, ओपनिंग आज वहीं पे हुई और दिन का हाई एक हज़ार पैंतीस जो कि इसने ऑल टाइम हाई भी हिट कर दिया है। और आज दिन का लो जो था दोस्तों वो नौ सौ पंद्रह रुपये का देखने को मिला है। तो दोस्तों आप थोड़ा सा और फोकस कीजिएगा यहाँ पे। तो 52 वीक जो लो है करीब पाँच सौ अठहत्तर रुपये। हाई की अगर हम बात करें तो आज के दिन एक हज़ार पैंतीस रुपये का इसने हाई भी लगा दिया है। और यदि हम बात करें इसके बाई क्वांटिटी की तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं क्लोजिंग बेस में करीब आठ हज़ार दो सौ तीन शेयर बाई के लिए लगाए हुए हैं। और अभी हम देखेंगे अगर डिलीवरी का डाटा तो आप देख सकते हैं जो कि बहुत ही शानदार नज़र आ रहा है, क्योंकि दोस्तों इतना कामकाज नहीं होता है इन शेयर्स में। तो आप क्वांटिटी की बात करें तो करीब इक्कीस लाख सैंतीस हज़ार पाँच सौ सैंतीस शेयर पे आज कामकाज हुआ है रिलैक्सो के। तो जिसमें कि परसेंटेज ऑफ डिलीवरी की बात करें या डिलीवरेबल क्वांटिटी करीब दो लाख छियानवे हज़ार तीन सौ एक शेयर और परसेंटेज ऑफ डिलीवरी की आप बात करें तो तेरह दशमलव आठ छः। तो डिलीवरी तो हालांकि हल्की है लेकिन कोई दिक्कत नहीं, ब्रेकआउट इसमें देखने को मिला है, अच्छी तेज़ी बनी है और ये तेज़ी आगे एक्सटेंड होती दिखाई दे सकती है दोस्तों। दोस्तों मैंने जो आपके लिए बोला कि कल का दिन इसके लिए इम्पॉर्टेंट है, वजह आपके सामने मैंने प्रेजेंट कर दी है, तो थोड़ा फोकस करने की ज़रूरत है। तो रिलैक्सो का कल फाइनल रिजल्ट आने वाला है और डिविडेंड भी अनाउंसमेंट होगा, तो क्वार्टर फोर के नतीजे कल के दिन रिलैक्सो के आएंगे, तो आप लोग को फोकस में रखना है। अगर नतीजे अच्छे आते हैं तो दोस्तों जैसी तेज़ी आज आपने देखी है ये तेज़ी एक्सटेंड होती दिखाई दे सकती है आपको। तो दोस्तों बस यही कहना है कि आपको अगर पसंद आए वीडियो लाइक कर देना और दोस्तों चैनल पर अगर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching this video.